इंडिया आध्यात्मिकता का देश अनगिनत मंदिरों का घर है, हर एक अपनी अनोखी रीति रिवाजों और परंपराओं के साथ। ये पवित्र स्थान देश के समृद्ध धार्मिक ताने बाने की एक झलक पेश करते हैं, जहां आस्था संस्कृति और इतिहास के साथ जुड़ी हुई है। इस विविधता के बीच कुछ मंदिर अपनी असामान्य प्रथाओं के लिए बाहर खड़े हैं, खासकर वे जिनमें पुरुषों के लिए दिलचस्प नियम है। ये परंपराएं, जो अक्सर रहस्य में डूबी रहती हैं, भारत में आस्था की विविध अभिव्यक्तियों पर एक आकर्षक दृष्टिकोण प्रदान करती हैं। इन मंदिरों में कदम रखना एक अलग ही दुनिया में प्रवेश करने जैसा है, जहां प्राचीन मान्यताएं दैनिक जीवन को आकार देती हैं। हवा भक्ति से गूंजती है, अगरबत्ती का धुआं सूरज की रोशनी में नाचता है, जो अलंकृत नक्काशी से छनकर आता है, और पुजारियों के लयबद्ध मंत्र आपको दूसरी दुनिया में ले जाते हैं। लेकिन संवेदी तमाशे से परे एक गहरा महत्व है, समय में उकेरी गई एक कहानी जिसके उजागर होने की प्रतीक्षा है। ये परंपराएं केवल नियम नहीं हैं, बल्कि प्राचीन मान्यताओं, सांस्कृतिक बारीकियों और सामाजिक संरचनाओं का प्रतिबिंब है। वे धार्मिक प्रथाओं के विकास और आस्था और लिंग के बीच जटिल संबंधों की एक खिड़की प्रदान करते हैं। इस अन्वेषण का उद्देश्य इन आकर्षक रीति रिवाजों पर प्रकाश डालना है, उनके पीछे की कहानियों और भारतीय आध्यात्मिक परिदृश्य पर उनके प्रभाव के बारे में जानना है। मेरे साथ भारत के आध्यात्मिक परिदृश्य के केंद्र की यात्रा में शामिल हों, केरल के अटुकल मंदिर और राजस्थान के ब्रह्मा मंदिर में अनूठी प्रथाओं की खोज करें। हम इन परंपराओं के पीछे के कारणों, हिंदू पौराणिक कथाओं में उनके महत्व और स्थानीय संस्कृति और भारतीय आध्यात्मिकता की दुनिया की धारणा पर उनके प्रभाव को उजागर करेंगे। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में स्थित अटुकल भगवती मंदिर दिव्य स्त्री शक्ति का प्रमाण है। देवी पार्वती के अवतार देवी अटुकल भगवती को समर्पित यह मंदिर अपने वार्षिक पोंगल उत्सव के लिए प्रसिद्ध है। यह 10 दिवसीय उत्सव लाखों महिलाओं को आकर्षित करता है, जो इसे Guinness Book of World Records द्वारा मान्यता प्राप्त दुनिया में एक धार्मिक आयोजन के लिए महिलाओं का सबसे बड़ा जमावड़ा बनाता है। इस त्योहार को जो चीज अनोखी बनाती है वह है पोंगल की परंपरा, एक मीठा हलवा जो महिलाओं द्वारा देवी को प्रसाद के रूप में तैयार किया जाता है। त्योहार के दौरान मंदिर का मैदान महिलाओं के समुद्र में बदल जाता है। सभी पारंपरिक सफेद साड़ियों में खुली आग पर मिट्टी के बर्तनों में पोंगल पकाती हैं।
हवा गुड़, चावल और नारियल की सुगंध से भर जाती है, जो देवी को समर्पित एक संवेदी सिम्फनी है। अपनी भक्ति में एकजुट होकर लाखों महिलाओं का नजारा, उनके चेहरों पर टिमटिमाती लपटें, हिंदू आध्यात्मिकता में स्त्री ऊर्जा की ताकत और महत्व का एक शक्तिशाली प्रमाण है। महिला भक्ति और सशक्तिकरण पर त्योहार के जोर को उजागर करते हुए पुरुषों को पोंगल अनुष्ठान में भाग लेने की अनुमति नहीं है। यह परंपरा धार्मिक प्रथाओं के भीतर लैंगिक भूमिकाओं की पारंपरिक धारणाओं को चुनौती देती है, जो हिंदू पूजा के एक अनोखे पहलू को प्रदर्शित करती है। अटुकल पोंगल उत्सव सिर्फ एक धार्मिक आयोजन नहीं है, यह नारीत्व का उत्सव है, सामूहिक आस्था की शक्ति का प्रमाण है और केरल की सांस्कृतिक विरासत की एक जीवंत अभिव्यक्ति है। यह एक अनुस्मारक है कि भारत भर में देवत्व की पूजा और अनुभव कैसे विविध तरीकों से किया जाता है। हमारी यात्रा हमें उत्तर में राजस्थान ले जाती है, पुष्कर के प्राचीन शहर में, जहां ब्रह्मा मंदिर भगवान ब्रह्मा, हिंदू पौराणिक कथाओं में सृजनकर्ता देवता को एक अनूठी श्रद्धांजलि के रूप में खड़ा है। ब्रह्मा को समर्पित कुछ मंदिरों में से एक, यह मंदिर ब्रह्मा के यज्ञ और ब्रह्मांड के निर्माण की कथा के साथ अपने जुड़ाव के लिए रिनाउंड है। किंवदंती है कि भगवान ब्रह्मा ने ब्रह्मांड बनाने के बाद पुष्कर को एक भव्य यज्ञ, एक पवित्र अग्नि अनुष्ठान के लिए स्थल के रूप में चुना। हालांकि उनकी पत्नी सरस्वती को देर हो गई और ब्रह्मा ने एक स्थानीय लड़की गायत्री से विवाह करके अनुष्ठान को आगे बढ़ाने का फैसला किया। इससे सरस्वती क्रोधित हो गई, जिन्होंने ब्रह्मा को श्राप दिया कि उनकी पूजा केवल पुष्कर में ही की जाएगी। यह कहानी बताती है कि पुष्कर को हिंदुओं के लिए एक पवित्र स्थल क्यों माना जाता है, खासकर उन लोगों के लिए जो विवाह और संतान के लिए आशीर्वाद चाहते हैं। ब्रह्मा मंदिर अपने विशिष्ट लाल शिखर और इंट्रिकेट नक्काशी के साथ इस प्राचीन कथा और हिंदू ब्रह्मांड विज्ञान में पुष्कर के महत्व की याद दिलाता है। दिलचस्प बात यह है कि जहां पुरुषों को मंदिर के अंदर जाने की अनुमति है, वहीं उन्हें ब्रह्मा की मूर्ति पर फूल चढ़ाने की मनाही है। यह प्रतिबंध इस विश्वास से उपजा है कि ब्रह्मा को फूल चढ़ाने से उनके विवाह या पितृत्व की संभावना बाधित हो सकती है। यह प्रथा हालांकि असामान्य प्रतीत होती है, हिंदू धर्म के भीतर पौराणिक कथाओं, अनुष्ठान और सामाजिक मानदंडों के बीच जटिल संबंध को रेखांकित करती है। ब्रह्मा मंदिर अपनी अनूठी कथा और परंपराओं के साथ हिंदू मान्यताओं के समृद्ध कथात्मक ताने बाने की एक झलक पेश करता है। अटुकल और ब्रह्मा मंदिरों में अनोखी प्रथाएं हालांकि अलग अलग प्रतीत होती हैं, एक सामान्य सूत्र पर प्रकाश डालती हैं: धार्मिक रीति रिवाजों को आकार देने में आस्था, संस्कृति और विरासत की इंट्रिकेट परस्पर क्रिया। पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही ये परंपराएं केवल रस्में नहीं हैं, बल्कि सामाजिक मानदंडों, ऐतिहासिक घटनाओं और पौराणिक मान्यताओं का प्रतिबिंब है।
अटुकल में पोंगल उत्सव दिव्य स्त्रीत्व का जश्न मनाता है, जो केरल की मातृसत्तात्मक परंपराओं और समाज में महिलाओं के महत्व को दर्शाता है। पुरुषों की भागीदारी पर प्रतिबंध अनुष्ठान की पवित्रता और महिला सशक्तिकरण के साथ उसके संबंध को रेखांकित करता है। यह नारीत्व का उत्सव है और प्राचीन रीति रिवाजों की स्थायी ताकत का प्रमाण है। इसके विपरीत पुरुषों द्वारा फूल चढ़ाने पर ब्रह्मा मंदिर के प्रतिबंध हिंदू मान्यता के एक अलग पहलू को दर्शाते हैं, दैवीय प्रति रेट्रिब्यूशन का डर और प्राचीन शापों का सम्मान करने का महत्व। यह परंपरा धार्मिक प्रथाओं को आकार देने में पौराणिक कथाओं की शक्ति और हिंदू संस्कृति में प्राचीन कहानियों के प्रति श्रद्धा को उजागर करती है। ये मंदिर अपनी अनूठी प्रथाओं के साथ उन विविध तरीकों की एक खिड़की पेश करते हैं जिनसे भारत भर में आस्था को व्यक्त और अनुभव किया जाता है। वे हमें याद दिलाते हैं कि धर्म कोई एकांगी वस्तु नहीं है, बल्कि एक जीवंत, विकसित होती इकाई है, जिसे स्थानीय रीति रिवाजों, ऐतिहासिक घटनाओं और सांस्कृतिक बारीकियों द्वारा आकार दिया जाता है।